ओम नमः शिवाय। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर KM sinha और मैं अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। सबसे पहले तो पटना और कोलकाता की जनता का बहुत बहुत धन्यवाद। अत्यधिक संख्या में वो मिलने के लिए आए और उन, उन्होंने अपनी कुंडलियों का विश्लेषण करवाया। अब 28 तारीख को भुवनेश्वर में मैं होटल एम्पायर में अवेलेबल रहूँगा। प्रातःकाल 10 से लेके 8 बजे तक 28 और 29 दोनों ही दिन मैं अवेलेबल रहूँगा। और इंडोनेशिया और सिंगापुर में जिनको भी अभी भी बुकिंग करानी है वो 28 तारीख से पहले पहले बुकिंग करा लीजिएगा, उसके बाद आपको इसकी अपॉइंटमेंट नहीं मिल पाएगा। और आज का जो टॉपिक है उस टॉपिक की बात करते हैं। jp nadda जी ने जो भारतीय जनता पार्टी का मोर्चा संभाला है, क्या इनके आने से भारतीय जनता पार्टी की ताकत बढ़ रही है या कम होगी? क्या ये अमित शाह जी के बराबरी काम कर पाएंगे? क्या इनके प्रदर्शन से भारतीय जनता पार्टी और हमारे माननीय नरेंद्र मोदी जी, अमित शाह खुश रह पाएंगे या नहीं रहेंगे? आइए हम इस पूरे वीडियो में समझते हैं। अमित शाह जी ने गृह मंत्रालय संभाला था, उसी समय क्लियर हो गया था कोई ना कोई अब उस पद को संभालने वाला है। तो जेपी नड्डा जी एकदम सही टाइम पर इन्होंने एंट्री की है एज पर astrology. और इनका जो जन्म तिथि बनता है वो 12 जनवरी 1960 है और पटना में इनका जन्म हुआ था। और क्योंकि इनका टाइम ऑफ बर्थ नहीं पता है इसलिए इनकी सूर्य कुंडली और चंद्र कुंडली दोनों देखना पड़ेगा। सूर्य अंदर से कॉन्फिडेंस को बताता है, सूर्य प्रशासनिक चीज़ों को बताता है, चंद्रमा मन होता है, दोनों ही चीज़ों को देखना पड़ता है। इसी में अगर समय भी पता होता तो आप लगन कुंडली भी बनाते और फिर सुदर्शन चक्र पद्धति बनती और फिर सुदर्शन चक्र पद्धति से चीज़ों का विश्लेषण किया जा सकता है। तो यहाँ पर हम सुदर्शन चक्र की विद्याओं का यूज़ नहीं कर पाएंगे क्योंकि लगन कुंडली ही नहीं बन सकती। तो सूर्य कुंडली में अगर आप देखिएगा तो इनकी सूर्य कुंडली में सूर्य लगन में ही बैठे हैं बुध के साथ, वृश्चिक लगन में, और साथ में यहाँ पर बुध आदित्य योग का निर्माण हो रहा है और अष्टम में मंगल है जो कि वक्री है। द्वितीय स्थान पर गुरु और शनि का योग बन रहा है जो कि बहुत ही शुभ योग मैं कहूँगा यहाँ पर। और साथ में जो पराक्रम का स्वामी है वो खुद परिवार में जाके जुड़ा हुआ है, वाड़ी में जाके जुड़ा हुआ है, तो अपने वाड़ी से भी ये पराक्रम दिखाएंगे। और तृतीय स्थान पर शुक्र अपने मित्र स्थान, मित्र राशि में जाकर बैठा हुआ है और शनि इनकी कुंडली में, वृश्चिक लगन की कुंडली में शनि को दो घर प्राप्त है, एक चतुर्थ स्थान और एक तृतीय स्थान। चतुर्थ स्थान सुख का होता है और साथ में जनता का स्थान भी चतुर्थ होता है और तृतीय स्थान जो होता है नेम फेम के लिए जाना जाता है। और शनि द्वितीय स्थान पर बैठकर चतुर्थ स्थान को देख रहा है, अर्थात परिवार में बैठ के जनता को देख रहा है। परिवार का क्या मतलब, इनको जो जिम्मेदारी दी गई है, भारतीय जनता पार्टी इनके लिए पूरा परिवार है और वहाँ से बैठ के ये जनता को देखेंगे तो जो डिसीज़न लिया गया है माननीय नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह द्वारा, ये 100% सही है और नड्डा जी अपने चमत्कार टाइम टू टाइम यहाँ पर दिखवाएंगे। ये अलग बात है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार दिल्ली में शायद ना बने। मैं तो यही चाहता हूँ कि इनकी सरकार बन जाए, लेकिन जो मेरा प्रेडिक्शन है रिगार्डिंग दिल्ली असेंबली इलेक्शन, ये मुझे बहुत मुश्किल दिख रहा है और वहाँ पर अरविंद केजरीवाल मुझे पुनः जीतते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन अगर इन्होंने जिस टाइम एंट्री किया हुआ है, इनके एंट्री करने से भारतीय जनता पार्टी थोड़ी मजबूत हो सकती है, लेकिन फिर भी यहाँ पर आम आदमी पार्टी ही बहुमत निकाल पाएगी, जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ। लेकिन आगे क्या, अभी तो पहले से भी डिसाइड था और अब आगे क्या होना है इसको हमें चेक करना पड़ेगा। तो देखिए, फरवरी फेब मार्च 2020 तक जो नड्डा जी हैं उनकी कुंडली में शनि के अंदर केतु की दशा चलेगी और ये 2020 का फरवरी के अंदर ही दिल्ली असेंबली के भी इलेक्शंस आने वाले हैं। तो क्योंकि इन्होंने पद भी शनि के अंदर केतु की दशा में संभाला है, इसलिए इनको अपने पद के आते ही कुछ फ़ायदा तो भारतीय जनता पार्टी को यहाँ पर दे जाएंगे। लेकिन यहाँ पर ऑलरेडी जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ, आम आदमी पार्टी काफ़ी सुदृढ़ स्थिति में मुझे दिखाई दे रही है और मैं अभी इसी प्रोडिक्शन पे कायम हूँ कि अरविंद केजरीवाल ही दोबारा आने वाले हैं। भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं बन पाएगी दिल्ली में, लेकिन फिर भी आगे की रणनीति कुछ चमत्कार तो नड्डा जी दिखाने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं शनि में शुक्र जब इनका स्टार्ट होगा लगभग 2023 तक, शनि क्या इनकी कुंडली में जनता के स्थान को देख रहा है और द्वितीय स्थान पर बैठा है, वाणी के स्थान पर बैठा है, तो अपनी ज़बरदस्त भाषण शैली से, अपने ज़बरदस्त नेतृत्व से ये निश्चित रूप से आप यकीन मानिए भारतीय जनता पार्टी को सुदृढ़ करेंगे। और आने वाले चुनाव में, आने वाले चुनाव में इनकी जो स्थिति है, क्योंकि जो अध्यक्ष होते हैं उनकी स्थिति भी देखना ज़रूरी होती है, तो इनकी स्थिति शनि के अंदर शुक्र काफ़ी सुदृढ़ रहेगी। उसी समय बंगाल के भी चुनाव होंगे, उसी समय उत्तर प्रदेश के भी चुनाव होंगे, तो इन्हीं दोनों, इन दोनों चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को पहले से ज़्यादा सीटें मिलेंगी और भारतीय जनता पार्टी मजबूत बनती जाएगी डे बाय डे। और 2024 में जैसे ही शनि के अंदर सूर्य आएगा, वैसे ही इनका सूर्य क्योंकि लगन में ही बैठा है और सूर्य राजा प्लेनेट है, तो इनके नेतृत्व में 2024 का जो चुनाव होगा हालांकि जो नेतृत्व करता है वो आदरणीय मोदी जी हैं, लेकिन फिर भी जो अध्यक्ष बनाए गए हैं, जिनके कारण हम ये कह सकते हैं, जिनको अमित शाह जी और मोदी जी दोनों का सहयोग प्राप्त है, उनकी कुंडली को भी आप यहाँ पर नेगलेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो ओवरऑल की स्थिति मैं ये देख रहा हूँ, गोचर में शनि अभी इनके तृतीय स्थान पर है और तृतीय स्थान नेम फेम का होता है। और इसके बाद गोचर में ढाई साल के बाद आज शनि राशि परिवर्तन करके इनके नेम फेम में आए। और जैसा कि मैं बता चुका हूं कि जब भी कोई प्लेनेट का राशि परिवर्तन होता है उससे कुछ दिन पहले ही उसका प्रभाव देखने को मिल जाता है। तो ये प्रभाव एक हफ्ते पहले ही देखने को मिल गया। और जो शनि इनके ढाई साल के बाद इनके सुख स्थान पर, जनता के स्थान पर जाएंगे, तो इनकी भी कुंडली वही सजेस्ट कर रही है कि 2024 में ज़्यादा से ज़्यादा सीटें bjp जीत पाएगी। कितनी सीटें जीत पाएंगी ये हवा वाली बात है कि 400 सीट होंगी, 450 सीट होंगी, ये अभी हवा वाली बातें मैं नहीं करना चाहता हूँ। मैं रियल फैक्ट में विश्वास रखता हूँ। जब तक चुनाव की तिथि ना आ जाए और सारी चीज़ें ये ना पता हो किसके किसके विरुद्ध चुनाव लड़ाई लड़ा जा रहा है, तब तक हम एग्जैक्ट सीट नहीं बता सकते। लेकिन यहाँ पर जो प्रदेश अध्यक्ष की जो कुंडली बन रही है, राष्ट्रीय अध्यक्ष की जो ये कुंडली बन रही है, ये बहुत ही मजबूत बन रही है और आने वाले टाइम में bjp और सुदृढ़ होता रहेगा। तो ये था पूरा jp नड्डा जी का आने वाला समय 2024 तक का। 2024 के बाद क्या होगा वो जब टाइम बीतेगा उसके बाद ही बताना ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर मैं एक चीज़ फिर से रिव्यू कर दूं कि मुझे ऐसा पूरा विश्वास है कि इनके नेतृत्व में नरेंद्र मोदी जी और शाह जी, हालांकि शाह जी और नरेंद्र मोदी जी ने ही इनको नियुक्त किया है, लेकिन अब जो पार्टी की जो कमान है वो इनके हाथ में है, तो इनकी कुंडली को नेगलेक्ट करना बहुत मुश्किल होगा और इनकी कुंडली से ही अब आगे की रणनीति डिसाइड होगी। और भारतीय जनता पार्टी की खुद की कुंडली, इनकी कुंडली और जिस समय चुनाव होगा, इन तीनों चीज़ों की कुंडली का जो रिजल्टेंट होगा वो एग्जैक्ट प्रेडिक्शन देने में मदद करेगा। फिलहाल भारतीय जनता पार्टी की कुंडली 19 मार्च से स्ट्रांग होगी, इनकी कुंडली ऑलरेडी स्ट्रांग चल रही है और साथ में जिस डेट में उत्तर प्रदेश और बंगाल के चुनाव होंगे उसका डेट पता चल जाए तो 100% यहाँ पर मैं प्रेडिक्शन कर दूंगा कौन सी पार्टी जीतने वाली है। फिलहाल दिल्ली के चुनाव का रिजल्ट का इंतज़ार रहेगा और मैं यही चाहूँगा कि इस बार मेरी भविष्यवाणी गलत हो और देश में bjp की सरकार पुनः आए। तो अभी के लिए इतना ही। मैं हूँ।